तो दोस्तों इससे पहले वाला मेरा व्लॉग अगर आपने देखा है तो मैंने आपको बताया था कि मैंने एक स्पोर्ट्स हेलमेट और किया था ओनलाइन तो फाइनली मेरा स्पोर्ट्स हेलमेट आज मेरे पास पहुंच चुका है आज ही डिलिवर्ड हुआ है अगर आपने मेरा व्लॉग नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन या आई बटन में लिंक डाल दिया है वहाँ जाके आप मेरे इस व्लॉग को देख सकते हो तो इसकी एंबॉक्सिंग में आपके सामने करूँगा और आप कैसे अपने एक्शन कैमरा को हेलमेट पर मांट कर सकते हो वह आगे मैं आपको बताऊंगा तो सबसे पहले फ्रेंड्स जिन भायों ने मेरा यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वह प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को प्रेस कर दें के अ कि कि इस सोफेंड्सेंट जो मेरा हलमेट वह मैंने एमजोन से अलाएन उस्टर Whole यद ANY STUDENT pilot किया था जो की मेरे पास विदिन वन वीक में पूंच चुका ए और यह मीडियम साइज मैं अऊडर किया था तो दोस्तों अगर आपने अपने एक्षिन गैमरा को हेलमेट पर माउंट करना है तो आप उसे चिन पर या टॉप पर माउंट कर सकते हैं माउंट करना बहुत ही सिंपल है मैं आपको बताता हूं तो दोस्तों मैंने एक एमसील लेकर रखी है यह इसली आपको बाहर मार्केट में हाडवेर की शॉप में मिल जाएगी तो दोस्तों मेरा जो एक्षिन कैमरा है वो मैं अपने चिन हेलमेट की चिन पर माउंट करूँगा तो चिन पर जो सर्फिस है वो इर्रेगुलर है तो सबसे पहले मुझे एमसील की मदद से लेवल करना पड़ेगा लेवल करने के बाद जो हमारे पास के घर ब्रैकेट है उसे हम प्लेस करेंगे बिल्कुल हमएट के सेंटर बान पे ठीच्थ करने के बाद आपका काम 90 परसटिक काम आप восп का हो गया है तो दोस्तोbie में दो तरह के Comonomied रहते हैं एक ब्लैक कछलर का और एक ग्रे कछ नड़की कहनाः का रहता है दोनों कमस्य को प्रोपर्लडी मिक्स करना पड़ेगा जब यह अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तो यह रेडी है हो जाएगा आपक अप्लाई करने के लिए आप अपने हेलमेट के सरफेस को एंसील की मदद से लेवल कर दीजिए बात भी जो आपका कर ब्रैकेट है उसे प्लेस कर दें कि वह मिडल पर हो तो फ्रेंड्स मेरा जो यह कर ब्रैकेट है वह फिक्स हो चुका है आप उसे चैक कर सकते हैं देखिए यह हेलमेट का पूरा वेट उठा रहा है मेक शियो आपका हेलमेट आपका ब्रैकेट अच्छे से फिक्स हुआ हो नई तो मोटो व्लोगिंग करते हैं वक्त आपका ब्रैकेट और एक्शन कैमरा दोनों गिर सकते हैं देन इट विल भी हूज लॉस्ट फो मी तो अब मैं एक्शन कैमरा की एक्शेसीरीज की हल्प से अपने हेलमेट के चिन पर माउंट करूं भास जेक्शार करते हैं तो दोस्तों पहले जेख को हम ब्रैकेट में फिक्स कर देते हैं इसको fix करने के बाद अगर आप अब भी अपना action camera को place करते हैं तो उसमें आपको angle मिलने में बहुत problem होगा वीडियो अच्छी से shoot नहीं हो पाएगा तो आपको दूसरी accessories जो है उसको आपको fix करना पड़ेगा इसको आप fix कर दोगे तो आपको angle easily आपको angle मिल जाएगा और अगर आप अपने action camera को आप fix करोगे तो आप इसको angle में कोई problem नहीं रहेगा वीडियो आप बहुत ही अच्छी से shoot कर सकते हो है सो फरेंड्स अनली my helmet and action camera is ready for motor vlogging अ मैं बाहर निकल के vlog shoot करता हूं आपके लिए और इन हमारी रेड लाइट हो चुकिए है और हम जो हैं इसको बिल्कुल और इसकट हम जो हैं और यह सामे एर्पोर्ट है इंडियन फ्लैग जय हो और एंट्री होते हुई हमारी जय हो और यहां तर लॉन भी बहुत बढ़िया है आपका वेटिंग करने के लिए एंट्री हुई है चितम डाचामने सची ने यंच विय्टी आधि तर राइब hell राइब अग्षाथ अट्रिय कर छो लिए सентиल करना ले एंग कर दो कर तो चाहिए है स्टाइद़ डली को जरना रगा है